हेलो दोस्तों और प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में हम दशमलव संख्याओं को विस्तारित रूप में लिखना सीखेंगे। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो आइए शुरू करते हैं। बच्चों, पाँच अंकों की ये एक दशमलव संख्या है जिसमें दाहिनी ओर से दो अंकों के बाद में दशमलव लगा हुआ है। बच्चों, हमें इस पाँच अंकों की दशमलव संख्या का विस्तारित रूप लिखना है, तो आइए देखते हैं विस्तारित रूप कैसे लिखेंगे। बच्चों, हमने दी गई संख्या के सभी अंकों को दूर दूर अलग अलग करके लिख लिया है और साथ ही दी गई संख्या के अंकों के ऊपर हमने अंकों के स्थानों को भी लिख लिया है। दशमलव के बाईं ओर के अंकों के ऊपर क्रमशः हमने इकाई, दहाई और सैकड़ा लिखा है, जबकि दशमलव के दाहिनी ओर के अंकों के ऊपर क्रमशः हमने दसवां और सौवां लिखा है, जो कि इन अंकों के स्थानों को प्रदर्शित करता है। अब बच्चों, हमने इस दी गई संख्या को इस संख्या के अंकों के स्थानों के अनुसार कुछ इस प्रकार लिखा है। तीन सैकड़ा, क्योंकि तीन के ऊपर सैकड़ा लिखा हुआ है तो तीन सैकड़ा प्लस चार दहाई, देखिए चार के ऊपर दहाई लिखा हुआ है, प्लस सात के ऊपर इकाई लिखा है तो सात इकाई, दो का स्थान दसवां है तो प्लस दो दसवां, और नौ का स्थान सौवां है इसलिए प्लस नौ सौवां। अब बच्चों, हम इस तीन सैकड़ा को इस तरह लिख सकते हैं, तीन गुणे सौ, क्योंकि सैकड़ा का मतलब सौ होता है, प्लस चार दहाई है तो चार गुणे दस लिखेंगे, प्लस सात इकाई यानी सात गुणे एक लिखेंगे, प्लस दो दसवां यानी कि दो गुणे दसवां का मतलब एक बटे दस, तो दो गुणे एक बटे दस लिखेंगे, प्लस नौ सौवां यानी नौ गुणे एक बटे सौ, क्योंकि सौवां का अर्थ होता है एक बटे सौ। अब बच्चों, हम इनकी आपस में गुणा करके इस तरह से लिख लेंगे, तीन गुणे सौ यानी कि तीन सौ, चार गुणे दस यानी चालीस, सात गुणे एक बराबर सात, प्लस दो गुणे एक बटे दस, दो बटे दस हो जाएगा बच्चों। तो दो गुणे एक बटे दस बराबर दो बटे दस प्लस नौ गुणे एक बटे सौ क्या हो जाएगा बच्चों, नौ बटे सौ। तो बच्चों, अब हम अगली लाइन में दो बटे दस और नौ बटे सौ को दशमलव में बदल लेंगे। इसको ऐसे ही लिख लेते हैं, तीन सौ प्लस चालीस प्लस सात प्लस, अब बच्चों दो बटे दस को दशमलव में बदलने के लिए पहले दो लिख लेंगे, और क्योंकि दस में एक जीरो है यानी कि हम दाहिनी ओर से एक अंक के बाद में दशमलव लगाएंगे तो दशमलव यहाँ लग जाएगा, और क्योंकि इकाई के स्थान पर कोई अंक नहीं है इसलिए यहाँ पे हम ज़ीरो लिख देंगे। प्लस नौ बटे सौ को दशमलव में बदलने के लिए बच्चों पहले हम नौ लिख लेते हैं। अब सौ में क्योंकि दो ज़ीरो हैं इसलिए दाहिनी ओर से दो अंकों के बाद दशमलव लगेगा, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ एक अंक है इसलिए यहाँ एक ज़ीरो लिख लेते हैं। अब ये नौ और ज़ीरो को मिला के दो अंक हो गए, अब दशमलव लगाएंगे और फिर ज़ीरो लिख देंगे। तो इस तरीके से नौ बटे सौ को हमने जब दशमलव में बदला तो ये हो गया ज़ीरो दशमलव ज़ीरो नौ। और बच्चों, यही हमारा तीन सौ सैंतालीस दशमलव दो नौ का विस्तारित रूप है। तो बच्चों इस तरह से बहुत ही आसान है किसी भी दशमलव संख्या को विस्तारित रूप में लिखना। आइए बच्चों अब सात सौ इक्यासी दशमलव छः पाँच इस पाँच अंकों की दशमलव संख्या के विस्तारित रूप को एक दूसरी बहुत ही आसान विधि से लिखना सीखते हैं। तो बच्चों इस विधि से दशमलव संख्या के विस्तारित रूप को लिखने के लिए सबसे पहले हम बाईं ओर का सबसे पहला अंक देखते हैं और इसको लिख लेते हैं। फिर हम देखते हैं इस अंक और दशमलव के बीच में कितने अंक हैं। तो यहाँ पर एक और दो, दो अंक हैं, तो हम इसके आगे दो ज़ीरो लगा देंगे। फिर बच्चों हम प्लस के निशान के बाद में दूसरे अंक को लिख लेते हैं जो कि आठ है, और फिर हम देखेंगे इस अंक और दशमलव के बीच में कितने अंक हैं। तो यहाँ पे सिर्फ एक अंक है तो हम एक ज़ीरो लिख देंगे। फिर बच्चों हम इस तीसरे अंक को यहाँ लिखेंगे और देखेंगे कि इस अंक और दशमलव के बीच में कितने अंक हैं। तो यहाँ एक भी अंक नहीं है, इसलिए इसके आगे एक भी ज़ीरो नहीं लिखेंगे। प्लस का निशान लगाएंगे। अब बच्चों दशमलव के दाहिनी ओर का पहला अंक देखेंगे और हम इसे लिख देंगे। अब बच्चों इस अंक से तुरंत पहले दशमलव लगा है तो हम यहाँ पे तुरंत पहले दशमलव लगा देंगे और इकाई के स्थान पर एक ज़ीरो लिख देंगे। प्लस दशमलव के बाद का दूसरा अंक देखेंगे और उसको लिख लेंगे। फिर क्योंकि ये दूसरा अंक एक अंक के बाद है तो हम इससे पहले एक ज़ीरो लिख लेंगे, फिर दशमलव लगाएंगे और इकाई के स्थान पर एक ज़ीरो लिख लेंगे। तो बच्चों इस तरीके से हमने बहुत ही आसानी से इस दशमलव संख्या के विस्तारित रूप को लिख लिया। आइए एक और उदाहरण से इसे समझते हैं। बच्चों ये छः अंकों की दशमलव संख्या है और हमें इस दशमलव संख्या का विस्तारित रूप लिखना है। तो जैसे हमने ऊपर किया था सेम वैसे ही करेंगे। तो इस दशमलव संख्या के बाईं ओर के अंक को सबसे पहले लिख लेंगे। तो ये पाँच है, हमने लिख लिया। अब हम देखेंगे इस अंक और दशमलव के बीच में कितने अंक हैं। तो यहाँ पर ये दो अंक हैं तो हम यहाँ दो ज़ीरो लिख देंगे इसके आगे। फिर इसके बाद में दूसरा अंक लिखेंगे जो कि एक है। फिर हम देखेंगे इस दूसरे अंक और दशमलव के बीच में कितने अंक हैं, तो यहाँ पे एक अंक है, एक ज़ीरो लिख लेंगे, प्लस का निशान। तीसरा हम अंक लिख लेंगे तो तीसरा अंक दो है तो यहाँ दो लिखेंगे और इस अंक और दशमलव के बीच में जितने भी अंक हैं उतने ज़ीरो लगाएंगे। तो यहाँ कोई अंक नहीं है तो हम कोई भी ज़ीरो नहीं लिखेंगे यहाँ पे। प्लस के बाद में हम लिखेंगे बच्चों दशमलव के बाद में दाहिनी ओर का पहला अंक, तो ये तीन है, इसको हम यहाँ लिख लेंगे। अब बच्चों क्योंकि इस अंक के तुरंत पहले दशमलव है तो तुरंत पहले हम दशमलव लगाएंगे और इकाई के स्थान पर हम ज़ीरो लिख देंगे। प्लस दशमलव के बाद में दाहिनी ओर का दूसरा अंक देखेंगे तो ये चार है, ये चार लिख देंगे। अब बच्चों इस चार और दशमलव के बीच में एक अंक है तो हम यहाँ एक ज़ीरो लिखेंगे और इसके बाद में दशमलव लगा के इकाई के स्थान पर ज़ीरो लिख देंगे। प्लस बच्चों यहाँ से दशमलव से तीसरा अंक देखेंगे जो कि छः है, हम ये छः लिख लेंगे। फिर देखेंगे इस अंक और दशमलव के बीच में कितने अंक हैं, तो यहाँ पर दो अंक हैं तो हम यहाँ पर दो ज़ीरो लिख लेंगे और साथ ही दशमलव लगाएंगे, फिर इकाई के स्थान पर ज़ीरो लिख देंगे। तो बच्चों इस तरीके से हम किसी भी दशमलव संख्या का विस्तारित रूप आसानी से लिख सकते हैं। बच्चों ये आपका होमवर्क है, आपको इन पांचों दशमलव संख्याओं के विस्तारित रूप को लिखना है। उम्मीद है बच्चों आपको दशमलव संख्याओं को विस्तारित रूप में लिखना बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो बच्चों मिलते हैं अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Thank you.